एलो गाइस वेल्कम बैक आज अपन देखने वाले कि कैसे हमारा ये डीजे आलो जनम लेता है और उसके बाद उसकी जिंदगी आगे बढ़ती है और फिर कैसे उसकी दैत हो जाती है यार और गाइस इन सब के बीच में उसने बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी जे लिया है और इ इनका जो आच्वल ड्रीम है ना भाई वो यह कि वह एक डीजे वाले बन जाए ठीक है इनका बहुत मनता कि कभी नगभी एक डीजे वाले बन जाए बट इनके घर की हाला देकाराण यह अभी फैक्ट्री पर ही काम कर रहे है क्योंकि आलो का पढ़ाला देखाना है और उसक दोस्त लोग आज कर कुछ नया गेम खेल दे रहते हैं तो वही गेम इनके साथ जाके खेल लूँगा ऐसा सोच कि अपने घर से निकलता है और यह ऐसा ही रोट से जाधा रहता है लेकिन यह देखता है कि इसके घर की बाजू में बहुत सारे लोग ना कुछ खेल रहे हैं व भाईया भाईया क्या मैं भी एकाद एम लगा लूँ क्या अरे बच्चे छोड़े लोगा खेल लाई है समझा यहां पर जिग्रा चाहिए जिग्रा अभी एक आद मीस होगा सब तेरो पर असमें लगेंगे समझा चल बाग जाए इधर से नहीं तो फिर मत तेरे उपर ही मार और तरको ठीक है अरे बाप रे बाप आप तो संक्ट में डाल दिये चलो ठीक है अब ऐसा भी रहा तो फिर ठीक है गन देदा मुझे चल मार कर दिगा मारता हो भाई निशाना लग जाना यार मेरा निशाना चाहो का यह ले लेट्स गो अरे वा उरे बहुत बढ़ें बहु एम कर पाऊगा ठीका बेटा लोग लोटा दो अरे हाँ यह लोग अपनी गट मैं चलता हूं यार मुझे ट्यूशन अरे ट्यूशन धरी दोस्ता के साथ जाना यार लगता है मेरी एमिंग बहुत बढ़िया एक दिन मैं बहुत अच्छा गन चलाने वाला जरूर बनूंगा औ गाइस तो फिर यह ट्यूशन ना जाकर अपने दोस्तों के पास चला जाता है और यह लोग पर ऐसे आपस में कुछ बात चीत करते रहते हैं लेकिन तब ही ना इसके पापा को आलोग से कफी ज़्यादा काम रहता है तो यह आलोग को दूर दूर जाकर खोशते रहते हैं कह सहाई को भी लेकर उसमें अच्छा से सीरियस में अच्छा से पढ़ नहीं रहा है उसके बापा बहुत गुष्सा हो जाते हैं और अब यह समझ जाते हैं कि यह कहां होगा क्योंकि इसके बापों को पता है कि कुछ आलोग के इसे गवार टाइप के दोस्त हैं उनके साथ सजा दोंगा ताकि अगली बार्च वह ऐसा ना करें यार लेकिन फिर भी आलोग भाई बड़ा धीट हो चुगा था तो फिर यह पहुंच जाते हैं और वहां पे वह आलोग को इसकी सारे दोस्तों के साथ देखते हैं और बहुत गुस्ता हो जाते हैं ठीक है लो देखो कर अधरोबाद हम इसके टूशन के लिए पैसा भर रहे हैं और तुम इदर टूशन जाना चोड़ रहे हो हां अरे पापा कैसे यहां आने का कश्ट क्यों उठाया आप मुझे बुला लेते तो तुम नहीं बुलाता तो तुम यहां उठाने का क्स्ट क्यों करते हो तुम अरे यार पापा वो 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 ना मैं तूशन के लिए लेट हो गया था तो मैं यहीं आ गया यार अच्छा चलो चलो बैटो अभी गाड़ी में तुमको बताते हैं हम जलो जल्दी आगे बैटो अरे बाप रे बाप आज तो बैंड बजेगी बाई अरे पापा आज का मौसम ले जाए क्या अभी तरह घूमना देकालूंगा बैटा तेरे को मौसम बहुत अच्छा लग रहा है ना रुग जा रुग जा यह बता कि हम टूशन के लिए इतने महेंगाई सेलर जगण के तुमारे पैसा बचा के टूशन फिस देते हैं और तुम टूशन को नहीं जाते ह आरे यार वो वो पापा मैं तो बस आज आज ही नहीं गया यार बाकी दिन तो मैं जाता रहता हूं ना अच्छा तुमारे टीचर तो बोहुत दिन से नहीं आते हो जूट भी बोलने लग गये हो आजकाल अरे यार पापा आप टीजर से भी मिर लिए क्या चलो ठीक है यार अभी तुम कुछ नहीं चुपचाप घर जाएगा और पूरा सिले बस पढ़ेगा बैट के समझा इधर उदर काई नहीं भागेगा चुपचाप घर जाओ और बैट के पढ़ो ठीक है अरे वह तो ठीक है लेकिन पापा आप मुझे खोज क्यों रहते यह तो बताओ यार अरे वह तुम्हें बाद में बताएगा चलो अभी घर जाओ अरे ठीक है यार ठीक है मैं भी चलता हो गर सुपचाप पढ़ूंगा यार गाइस पढ़ाई तो मुझसे होगी नहीं गर पे मैं क्या करूं यार अरे वा मिरे पास एक आइडिया है मिरे पास भी तो एक टॉय गन है मैं उसे एमिंग प्राक्टेस करूंगा बढ़िया और फिर वह बाजू वाले भाईया लोग है ना उन्हें हरा दूंगा जाके मज़ाएगा चलो बैक यार्ड में जाता हो पीछे जाके सब करता हो पापा को वैसे भी नहीं दिखेगा आपके जाने का भी वेट कर लेता ह अरे यार यह बच्चा पढ़ता नहीं है तो इसको यह बोलने के लिए था कि अब मेरा जो जौब ता वो भी चला गया है जी अब मुझे पता नहीं कि हम लोग का गर के कर्चा कैसे चलेगा जी और यह बच्चा भी पढ़ता लिखता नहीं है मेरा टेंसे बहुत ज्यादा जा रहा है जी और मेरा डी जे बजाने का अधूरा सफना भी पता नहीं का पूरा होगा जी मुझे दिनों से अइसा ही तड़ाप तड़ापके जी रहा है मैं और यह लाल लाईट यह लाल लाईट मेरा पीचा यू नहीं चोड़ता जी अरे जी कौन है तो मैं वो हूँ जिसे तुझे आज मिलना जरूरी था चलो बढ़िया है मेरा काम तो हो गया है बता देता हूं सरको करते सबसे पहले इस पर लगाते यह बीच अरे एक मिनट किसका कॉल भाई अरे यार अन्व नमबर ठीक है अलो अरे क्या मेरे ऑपरिए यह क्या वोल रहा हो ल्यात यह बोल रहा है भाई मेरे पापा का एक्षिजटर ओए और यह सब क्या सरत है यह क्यासे हो थे पर अग्रवी यह को भी इसकाए अदर रहेंडा आप लिप्ट कर दो पार थोड़ी का नहीं फेर थोड़ी अप्रें आप रहें नहीं बाप पापा मैं रहा हु यार अरे दस घंटे है टोड़ के मैं अरे वर एक मिनेट अरे पापा जमीन पर यह पापा हरे रहे पापा उ एक्सिदेंट हुआ और वो हमारे बीच नहीं रहे हैं वेरी साइड हरे बाप रे क्या अगिर यह कैसे हो सकता है एक मिनट यह मैं काओ अरे भाइसाब क्या क्या हुआ मुझे बताओ बता तुम वहां पर बहुत हो गया और फिर तुम्हारा घ्यार रखे अब तो मेरा घ्यार अब तो मेरा कैसे करूंगा यार अब तो मेरा कोई भी नहीं है पापाई थे अब ना तो खाने पीने का कोई ठीकाना है और ना ही घर का कोई किराया दे पाऊंगा मैं यहां से भाग जाना ही बेतर है यार गाइस कोई ना कोई तो मदद करेगा फिलाल अभी तो मुझे कहीं जाके रेस्ट लेने की जरुद आप एसे खड़े खड़े जाओंगा पर ना मैं तो ऐसे भी कई जाने पा रहा था गाइस फिर आलोग उसी ट्रॉक वाले के साथ काफी दूर तक ऐसे चला गया लेकिन आपने नोटिस किया है उजो ट्रॉक वाला था वही बनना है जिसने आलोग के पापा को निपटाया था ह हाँ आप रिवाइंड करके चेक करो कि वो दोनों बंदे सेम है और अब उसी के साथ आलो कहीं दूर जा रहा है भाई फ्यू डेज लेटर हरे यार यह लोग मुझे कहां ले आए और बोलते हैं कि अगर खाना खाना हो तो यहां पर दिन भर काम कर लो और गाइस मुझे अजने बुला के शुला दिया था अरे बाई आलोक यहां पर फच चुक सो तक तक एसी कुछ कुछ काम करता रहा घ्ञास छिलना हो घ्या और से कम से कम ऐसा करते करते काफि साल बीत गया गाइसब काफी बढ़ा हो चुका था और यहां के छोटे-बडे शारे करकी गाम करता और यहां पर बाहर से लागे रोम अटेटर्स आने पड़ते थे और यहां के जो भी समान होते थे उसको सिटी में एक्सपोर्ट करने रहता था तो आलोग में ली यही काम करता था ड्राइवर वाला और इसको काफी तारे पैसे भी मिल गये थे मदब यहां पर जो लोग रहते लेगा तो वह कहीं ना कि इसके दिमाग में था और यह सोज भी रहा था बहुत दिनों से कि मैं भी एक डीजे विजे खरीदूंगा यार और एट लीस्ट मैं डीजे खुछ सीखूंगा इधर दर लोगों को सिखाऊंगा और बजा बजा के खुश करूंगा तो यह जाता है यह जोड़ा खुश रहता है कि चलो कम से कम मैं अपने पाबा का सबना डीजे दो लिया और फिर आप यह बजाने के लिए भी सीखने वाला था लेकिन दिख्क्या यह थी कि इसकी वासे परसनल रूम नीचा आप यह आच्वल में रखके सीख सके तो इसने होचा चलो ठीक ह में रूम नहीं है तो मैं अगर बाथरूम के आसपास ही डीजे लगा दू जहां पर कोई आता जाता नहीं है तो फिर मुझे कोई ऐसा इसू नहीं होगा तो यही सोच कि यह बाथरूम वाले जगा में अपना डीजे को प्रॉपर इंस्टॉल कर देता है ठीक है अब गाइस टेक्निक लिए देखा जाया तो यहां पर लोग आते जाते हैं तो इसके साबसे अच्छी जगा थी डीजे को बजाने के लिए प्रैक्टिस करने के लिए बहुत भड़ा के देखते हैं गाइस पहले तो शुरू में कुछ समझ आनी रहा था कि भाई क्या करना है क्या हो रह इसा पर बजाता था यह साइट जॉप लेकिन में जॉप तो यह अभी वालों के लिए काम करी रहा था त्भत जोंसे इसे के साथ तकनिक बाहर से रह रहा है कहां जानीर इस ने क्मे में इसले करने ॉर् जकेडा की आवाज आरी तो आती है इसे संहीं दिश्रिया कि ऐस अब्रेश कि ठीकाव मसदाकी श्रिया के बहुत टो दो रही हो तो समझ एक यहांollar जोड पर चल रही है रही है छुपके लिए यहां पर बंड़ों संवल ने गिराफ्तार कर लिया और वह से और पैसे की मांग कर रहे हैं तो दोनों को बतलब गलती और फिर इसका पॉस बोलता है औरे वालो तुमने मेरी जान बचा ली तुम इतने बड़िया हो फाइट में मुझे पता नहीं था यार और मैं तुम्हें यहां पे घास फूस का काम करवा रहा था तुमसे ड्राइविंग करवा रहा था तुम तो बहुत ही बढ़िया हो यार तुम्हें काम करो तुम मेरे मेन बिजनस पे आ जाओ जो कि हैं फाइटिंग हम गन एक्सपोर्ड इंपोर्ट करते हैं और हम एक दूसरे को मारते भी हैं समझे क्या बलते हो कि तुम्हें मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट है हरे यार मैं तो वैसे भी गन के लिए बड़ा मरा ब्रपी 16-10 आधको मुoga लेकर आते हैं दुन्या सब को साउस्क्राइब से और हैाज दुट हैं और यह आज का अलोगência की दुनिया पेus मारने हुख लगा यहां पर इसे छिब खारव दूसी हैं windsore फैद करने धर धम upwards आते एक से वैपन लेकर आते हैं लेकिन आलोग अकेले सब को हैंडल कर लेता है और इसे पैसे भी मिल जाते और इसे मज़ा भी आने लगता और धिरे-धिरे करके ये फ्रीफायर का वन आफ दा टॉप प्लेयर्स में से अनल लग गया और एक काफी फेमस भी हो गया लेकिन एक दिन दुश्मन इतने जादा हो गया थे कि आलोग अच्छुली में दो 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 फस गया था और हर जगा से कवर भी हो गया था और इसे दोनों तरफ से जब घेर ल कर दो